नमस्कार स्वागत अपकरेन अनुश्टेंटी खोड़ पर मैं हूँ प्रिंस लामबा हरियाना प्रदेश में तीसरी बार सरकार बनाने के लिए भाजपा किसी भी हद तक जा सकती है इसका एक नमूना इस तरीके से देखा जा सकता है कि परिवारवाद के खिलाफ लगातार च मानदाघ कर सकती है इस बार केंश कहीं जो नेता अपने बेटे-थे योंको अपने प्रिवार के से भस्यों को रिश्तेदरों को चुनाओं उतार चाहते हैं वो कहीं बीजेप़ी के उपर हावी नजर आ रहे हैं और शुक्cies रहे हैं इस बार खर्व हमिए परिवार वाद क अन्य दलों की तरह जिन पर वह आरोप लगाते लगातार कि तमान राजलतिक दलों में प्रिवारवाद चलता है लेकिन भाजपा में नहीं चलता तो इस बार वह प्रिवारवाद बीजेपी के अंदर भी देखने को मिलेगा हालांकि आपको विस्तार से बताएंगे कि पिछले 10 सालों से लगातार बना हुआ हिरवाल के किंग राजनिती के राजा आहिरवाल छेतर के राजा राह उंदर जीत सिंग जो की 2014 से ही लगातार प्रियासरत हैं कि बीजेपी के टिकट पर अपनी बेटी को चुनाव लडवास के हालांकि पिछले दो योजनाव में उन फिर भी हार नहीं माने और बीजेपी पर दबाओ बनाया उस दबाओं के बाद राविंदर जीद सिंग के इतना हाथ जरूर लगा कि आहिरवार छेटर की कई सीटो पर उन्होंने अपने हिसाब से अपने करीबी लोगों को अपने करीबी जो है करेकरताओं को नेताओं को टिकट दिलवा कर चुनाओं में उतार दिया लेकिन इस बार कहिना कि राविंदर जीत सिंग अपनी बेटी को टिकट दिलवाने के लिए फिर भाजपा के उपर दबाओ की राजनीती करते हुए नजर आ रहे हैं जो कि उनके कर्यकरमों के माध्यम से साफ वे जलक भी रहा है परतीत भी हो रहा है और इस बार कहिना कहीं च सरचाय चल रही हैं संभावनाय लगाए जा रही कि राविंदर जीत सिंग तीन हलकों के एक साथ लेकर चल रही हैं जिन में से एक जो सबसे अधिक सेफ सीट उनकी बेटी आर्ति राव के लिए रहेगी वहां से अपनी बेटी को टिकर दिलवा कर चुनाओं में उतार पिछली बार कहिना कहीं वो पाल्टी की योजनाओं से पाल्टी की जो है एकता से बंदे हुए थे और इसी के कारण उन्होंने किसी भी तरिक्के से बगावत नहीं की हालांकि हर नेता अंधुरूने बगावत अवस्य करता है जो की बादशापूरे हलके में देखने को भी मिली और कहिना कहीं बीजेपी बादशापूर से चुनाओं नहीं जीत पाई थी 2019 के अंदर लेकिन इस मार बादशापूर सीट राव इंदर जीत सिंग के लिए सेफ सीट नहीं रहने वाली क्योंकि वहाँ पर उन से 36 कागडा रखने वाले राव नरबीर सिंग सकीरियन इतना जरूर है कि जिस तरीके से राव इंदर जीत सिंग ने भाजपा पर दबाव बनाया है उस हिसाब से ये तहना गलत नहीं होगा कि इस बार बीजेपी राव इंदर जीत सिंग की बेटी को टिकट देने से कुरहेज नहीं करने वाले राव इंदर जीत सिंग की बेटी क प्राफी मेहनत कर रही है और ऐसे में जोर तोड की राजनिती के जब बात आएगी तो आहिरवाल चेतर में राविंदर जीत सिंग के कहे अनुसार टिकट वित्रण भी भाजपा करने को मजबूर है विवस है और कहिना कि राविंदर जीत सिंग के अनुसार टिकट वित्रण क एवेज में बीजेपी राविंदर जीत संग से जीत की गारंटी भी लेगी और तभी राविंदर जीत संग के कहे अनुसार टिक्टो का वितरन होगा इसके बाद अगर बात की जाए, तो दूसरा इस लिष्ट में सबसे बड़ा नाम है किरन चोधरी का जो कि कॉंगरेस से कुछ में पहले बीजेपी में सामिल हुई बीजेपी में सामिल होने के बाद उन्होंने बीजेपी के कई बड़े निताओं को पचाड दिया किस मामले में वो आपको बताते हैं नाले में क्यरण चोधरी को बीजेपी की तरब से राजसवा के लिए नोमिनेट कर दिया गया है। लिपेंदर हुड़ा के रोहतक लोगसवाशीट से सांसद चुने जाने के बाद जो उनकी एक राजसभाशीट खाली हुई उसके उपर किरन चोधरी को भाजपा की तरफ से नोमिनेट कर दिया गया ऐसे मैं कहिना कहीं दूसरे दल से आकर और बीजेपी के उपर अपने राज परागत सीट पारिवारिक सीट तोसाम से अपनी बेटी सुरूती चोधरी को चुनाओ लड़वाने की तैयारी में है यानि कि चर्चाएं चल रहे हैं कि किरन चोधरी की बेटी सुरूती चोधरी को भाजपा तोसाम से टिकट देने जा रही है जिसकी तैयारियां लग भग पूरन हो चुकी है तो ऐसे मैं ये कहा जा सकता है किरन चोधरी भी अपनी बेटी को टिकट दिलवाने में लग भग सफल नजर आ रही है इसके बाद अगर बात की जाए तो हाल ही में कुरुक छेतर से सांसद बने भाजपा के नवीन जिंदल अब अपनी मा सावितरी जिंदल जो की पूरे भारत वर्ष की सबसे अमीर बिजनस वूमेन है तो ऐसे मैं कहिना कहीं ये कहा जा सकता कि सावितरी जिंदल है एक बार फिर अपनी पैतरिक सीट हिसार से चुनाओ लड़ने की तैयारी में हालां कि उनका बेटा नवीन जिंदल कुछेतर से सांसद बन चुका ह तो कहीना कहीं डबल पावर प्राप्त करने के लिए और अपने बेटे की ताकत का इस्तमाल करके सक्तियों का इस्तमाल करके उनकी माँ भी सावितरी जिंदल भी हिसार विधानसवा सीट से टिकट के मांग करके चुनाओ लड़ने की तैयारी में है इससे आगर बात की जाए जो सफल नहीं हो पाए था इस बार सिरे चड़ता हुआ नजर आ रहा अपने एटे देवेंदर चोधरी को टिकट दिलवाने के लिए कहीना कहीं केपी गुजर काफी जोर आजमाईस करते हुए नजर आ रहे हैं काफी जोर तोर लगाते हुए दिखाई पड़ रहे हैं और इस बार कहीना कि उनके बेटे को मोका मिल सकता है इसके बाद अगर बात की जाए तो भ्युवानी में अंदरकर लोक्सवा सीट से भाजपा के लगातार तीन बार के सांसद चोधरी ध्रंबिर सिंग भी अपने बेटे के लिए टिकट को लेकर परियासरत है आलांकि चोधरी चोधरी ध्रंबिर सिंग को केंदरियम मंत्री बना सकती है लेकिन कहीना कहीं वो बात सीरे नहीं चड़ पाए और चोधरी ध्रंबिर सिंग लगातार तीन बार जीत दरज करने के बाद भी केंदरियम मंत्री नहीं बन पाए तो ऐसे न कहीना कहीं उनको संतुष्ट करने के लिए और जाट वोट बेंक को भी अपनी तरफ हाकर्षित करने के लिए अब चोधरी ध्रमबिर सिंग के बेटे मोहित चोधरी को विधान्सवाद चुनाओं में उतार सकते हालांकि छोधरी ध्रमबिर सिंग भी लगातार पर यासरत रहे हैं कि उनके बेटे को टीकट मिले औ कर अपने बेटे को राजनितिक तोर पर स्थापित कर सके लेकिन कहिना कि इस बार उनकी ये कामना भी पूर्णे हो सकती है अगर बीजेपी की महरबानी रहती है अगर भाजपा के अंदर परिवारवादे चलता है इसके बार अगर बात की जाए तो हर्याना परदेश में फिल रहते अगर थैं कर सकती है चाहे उनके बेटे को मंतरी बनाने की बात हो चाहे कुल्दिव विश्दूई को दो पार राजे सह बेज़े जाने की बात हो या फिर लोक्षवा चुनाओ लड़वाने की बात हो तिनों मौकों के उपर कुलदीब विश्णोई को भाजपा की तरफ से सिरफ बेरुखी मिली है उनकी महनत का कोई भी फल भाजपा ने उनको नहीं दिया तो ऐसे मैं कहिना कहीं अब कुलदीब विश्णोई को संतुष्ट करने के लिए ये चर्चाय चलाई जा रही है ये चर्चाय चल रही है कि कुलदीब विश्णोई अपनी पत्नी रेनुका विश्णोई और अपने बेटे भव्य विश्णोई दोनों को वीजेपी के टिकट पर चुनाओ लड़वाने की तैयारी में है यानि कि दो टिक्ट दो सीटे कुलदीब विश्णोई को भी मिल सक हैं तो ऐसे में ये कहा जा सकता है कि बीजेपी के अंदर कहिना कहीं जो नेता पिछले लंबे समय से दबा हुआ महसूस कर रहे थे अपने बेटे बेटियों को राजनितिक तोर पर स्थापित नहीं कर पा रहे थे इस बार उनको एक सुनहरा मोका मिल चुका है इस बार अप फसी हुई नजर आ रही है तो ऐसे में तमाम वो नेता जो अपने बेटे बेटियों को चुनाओ लड़वाना चाहते हैं पिछले एक योजना से या फिर दो योजना से लगातार बीजेपी की टिकट दिलवा कर चुनाओ लड़वाने के लिए परियासरत नजर आए लेकिन बीजेपी की जो परिवारवाद विरोधी योजना रही है वो अकसर इन नेताओं के आड़े आती रही वो अकसर इन नेताओं के सपनों पर पानी फेरती रही लेकिन इस बार भाजपा फस चुकी है और इन नेताओं को भाजपा की से मजबूरी का फाइदा मिल सकता है अग अपने अनुसासन का और प्रिवारवाद के खिलाफ की निती का गुनगान करने वाली कसी दे पढ़ने वाली भाजपा पार्टी कहिना कहीं आगे भोविश्य में कभी भी प्रिवारवाद के खिलाफ नहीं बोल पाएगी और अपने अनुसासन की दुहाई नहीं दे पाएगी तो ऐसे नहीं कि देखने वाली बात यह रहेगी कि जंद ही जो भाजपा की सूची आ सकती है परतियासियों की सूची घोसित की जा सकती है उसमें परिवारवाद को मोका मिलता है या फिर तीसरी बार बीजेपी सरकार बनाने के लिए परिवारवाद को बढ़ावा नहीं जिए निस सब बातों के साथ मों परिए सलमा हरियाना निविश्टिवार नमस्कार जैहिंद